सो, क्या हाल चाल है आप सभी के, मैं आ गया हूं फिर से एक और कमाल की वीडियो लेकर के। इस वीडियो के अंदर मैं आपको top five best T W earphones बताने वाला हूं जो कि under two thousand आने वाले हैं। और ये जो भी मैंने पांच बताए हैं सब अलग अलग हैं, अलग अलग मतलब कि सारे डिफरेंट डिफरेंट हैं। आपकी नीड के ऊपर डिपेंड करते हैं कि आपको किस टाइप का ईयरफोन जो है वो चाहिए, सो उस हिसाब से आप कोई भी इसको परचेज कर सकते हो। लेकिन मैं अपना ओपिनियन लास्ट में इसमें जरूर दूंगा कि मेरे हिसाब से अगर मैं परचेज करता जो कि एक allrounder T W S earphone होता जो कि under two thousand आता, तो मैं इनमें से कौन से को परचेज करता वो मैं वीडियो के लास्ट में जरूर बताऊंगा बताऊंगा और अगर वीडियो पसंद आए तो यार लाइक करना जरूर और Subscribe भी कर देना, बेल आइकन को भी दबा देना, ये बिल्कुल फ्री है, सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगी। ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए let's get started. सो सबसे फर्स्ट जो है वो है redmi Earbuds S। ये जो है ब्लूटूथ फाइव पॉइंट ज़ीरो की कनेक्टिविटी के साथ आता है, जो कि काफी ज्यादा फास्ट और काफी ज्यादा स्टेबल भी है। वन चार्ज के अंदर जो है ये फोर आवर्स तक का प्लेबैक टाइम आपको दे देता है और केस के साथ अगर आप इसको यूज करते हो तो ये आपको ट्वेल्व आवर्स तक का जो है वो प्लेबैक टाइम जो है वो आपको देता है। ये गेमिंग मोड के लिए काफी ज्यादा बेस्ट है, मतलब उन लोगों के लिए काफी ज्यादा अच्छा है जो कि गेमिंग बहुत ज्यादा करते हैं या फिर उनको गेमिंग पर्पज से अगर कुछ चाहिए सो ये जो है वो काफी अच्छी चीज है, क्योंकि इसके अंदर लो लेटेंसी आपको देखने के लिए मिलती है। तो गेमिंग का एकदम अच्छा खासा जो एक्सपीरियंस चाहिए आपको वो मिल जाता है। साथ ही इसके अंदर एनवायरनमेंट जो है वो नॉइस कैंसिलेशन भी मिलती है और इसके अंदर जो है वॉइस असिस्टेंट आता है जो कि दोनों आईओएस और एंड्रॉइड दोनों के ऊपर वर्क करता है अच्छी तरीके से। इसकी जो प्राइस है वो है one thousand seven hundred and forty. इस प्राइस सेगमेंट के अंदर एक अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ सारी चीजें जो भी हैं वो काफी अच्छी हैं। अगर आप एक गेमिंग पर्पज से लेना चाहते हो तो आप इसके ऊपर जा सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं Boult Audio Air Bass Trubuds. ये जो है ब्लूटूथ फाइव पॉइंट ज़ीरो की कनेक्टिविटी के साथ ही आते हैं, काफी ज्यादा फास्ट है, काफी ज्यादा स्टेबल है। I P x seven की इसके अंदर वाटरप्रूफ जो है वो रेजिस्टेंस जो है वो देखने के लिए मिलती है। वॉइस असिस्टेंट जो है दोनों के अंदर आता है, आईओएस और एंड्रॉइड दोनों के अंदर अच्छे तरीके से वर्क करता है। खास बात इसकी ये है कि जिन लोगों को प्लेबैक टाइम जो है वो ज्यादा चाहिए उन लोगों के लिए काफी ज्यादा अच्छा है ये। इसके अंदर सेवन पॉइंट फाइव आवर्स तक का प्लेबैक टाइम आपको देखने के लिए मिल जाता है वन चार्ज के अंदर, और अगर आप इसको इन केस यूज करते हो तो वो आपको थर्टी आवर्स तक का प्लेबैक टाइम देता है, जो कि काफी ज्यादा अच्छी बात है। इसकी जो प्राइस है वो है वन ट्रिपल नाइन और इसकी जो है वन ईयर की जो है वो गारंटी भी आती है और बिल्ड क्वालिटी और सब चीजों के अंदर काफी ज्यादा बेस्ट है। सो आप इसके ऊपर जा सकते हो अगर आपको लॉन्ग या फिर ज्यादा प्ले टाइम चाहिए। सो नेक्स्ट ही बात करते हैं, नेक्स्ट है Ptron earbuds pro. ये काफी ज्यादा अच्छे हैं। इसके अंदर जो है आपको थ्री आवर्स तक का चार्जिंग टाइम मिल जाता है एक ही बार के अंदर। साथ ही इसके अंदर ट्वेल्व आवर्स तक का जो है विद केस आपको प्लेबैक टाइम जो है वो देखने के लिए मिलता है। ब्लूटूथ फाइव पॉइंट ज़ीरो का ही सपोर्ट है। खास बात यह है कि इसके अंदर आपको टाइप सी देखने के लिए मिलता है जो कि काफी ज्यादा फास्टली चार्ज कर देता है इसको। और एक और इसके अंदर खास बात यह है कि इसके अंदर जो है दोनों ही ईयरबड्स के अंदर इनबिल्ट माइक दिया हुआ है, मतलब अगर आपको कॉल रिसीव करना है या फिर कॉल करना है सो आप सिर्फ एक को यूज करके ही ये काम कर सकते हो, जो इसके अंदर जो है वो प्लस पॉइंट देता है इसके लिए। और अगर आपको ऐसे ही चीज की तलाश थी या फिर यही चीज आपको खरीदनी है सो आप इस चीज के ऊपर जा सकते हो। वन ईयर की इसके अंदर भी आपको वारंटी देखने के लिए मिल जाती है। ये one thousand three hundred and thirty five का आता है। लिंक सभी की डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप वहां से इसको परचेस कर सकते हो, सीधे पहुंच जाओगे सभी पे जिसके पे भी आपको पहुंचना चाहते हो। नेक्स्ट बात करते हैं boat earbuds two eighty one.
ये जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, मतलब अगर आप पहले के मुकाबले जो भी मैंने अभी बताए हैं उन्हीं से कंपेयर करोगे तो काफ़ी सही चीज़ है जो कि होनी चाहिए। मतलब कि थ्री पॉइंट फाइव आवर्स तक का आपको प्लेबैक टाइम देखने के लिए मिल जाता है, विद केस आपको सिक्सटीन आवर्स का मिल जाता है, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट जीरो का इसके अंदर भी आपको सपोर्ट देखने के लिए मिलता है। लेकिन खास बात इसकी डिजाइनिंग है, इसकी जो डिज़ाइन है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अगर आपको एक डिज़ाइन के पर्पज से चाहिए जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लुक प्रोवाइड करे, प्रीमियम लुक लगे, सो आप इसके ऊपर जा सकते हो। वन ईयर की इसके अंदर भी आपको वारंटी देखने के लिए मिल जाती है। टेन मीटर की इसकी रेंज है। वॉइस असिस्टेंट आईओएस और एंड्रॉइड दोनों के ऊपर अच्छे तरीके से वर्क करता है। इसकी जो प्राइस है वो है one thousand nine hundred and ninety nine. आप इसके ऊपर जा सकते हो, अच्छा है। नेक्स्ट बात करते हैं Oppo Enco W double one, हाँ मतलब कि डब्ल्यू इलेवन। ये जो है काफ़ी बढ़िया है, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट जीरो का जो जैसा सपोर्ट है इसके अंदर भी देखने के लिए मिलता है। फाइव आवर्स तक का प्लेबैक टाइम ये आपको देता है, ट्वेंटी आवर्स का विद केस आपको ये देता है। टाइप सी की इसके अंदर भी आपको चार्जिंग जो है वो देखने के लिए मिल जाती है। खास बात यह है कि सभी के अंदर पैसिव नॉइस कैंसिलेशन जो है वो दिया हुआ था, लेकिन इसके अंदर आपको एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन जो है वो दिया हुआ है, जो कि काफी अच्छी बात है। इस प्राइस सेगमेंट के अंदर आपको ये चीजें मिल रही हैं। टच कंट्रोल्स है, लुक जो है वो काफी ज्यादा प्रीमियम है, मतलब ओवरऑल अगर देखेंगे हर चीज के अंदर जो है वो बेस्ट है। और इसकी जो प्राइस है वो है one thousand nine hundred ninety nine. Link description में है, आप वहां से परचेस कर सकते हो। अब जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था वीडियो के कि मैं लास्ट में बताने वाला हूं कि इन सभी में से अगर मुझे परचेज करना होता तो मैं कौन सा करता, जो कि ओवरऑल ऑलराउंडर होता है एक तरीके से। सो जो मैंने अभी लास्ट में बताया है जो है Oppo Enco W eleven, इसको मैं परचेज करता क्योंकि ये बिल्ड क्वालिटी प्रीमियम डिजाइन है, इसका प्लेबैक टाइम भी अच्छा देता है, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट जीरो का सपोर्ट भी है, काफी अच्छी चीज है। इस प्राइस सेगमेंट के अंदर नॉइस कैंसिलेशन भी मेरे को मिलता है, सो मैं डेफिनेटली इसके ऊपर जाता। सो आप जा सकते हो, विश्वास करो और चले जाओ इसके ऊपर, ये काफी अच्छा है। लिंक डिस्क्रिप्शन में से आप इसके ऊपर पहुंच जाओगे। और अगर ये वीडियो जो है वो आपके लिए काम की रही हो या फिर आपको पसंद आई हो थोड़ी बहुत भी, सो इस तरीके का कुछ एक सिंबल होता है उसको आपको दबा देना है जिससे कि वो लाइक हो जाता है, और साथ में आपको रेड कलर का बटन Subscribe लिखा हुआ है उस पर, उसको दबा दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मेरी जो भी वीडियोस है वो सबसे पहले आप देख सको। तब तक करो मजे and have a nice day.